सोचो, सुबह का वक्त हो, आप घर से ऑफिस के लिए निकलो, एक खाकी वर्दी में, तीन स्टार हो आपके कंधे पे और एक बुलेट पे बैठ के ऑफिस जा रहे हो, आसपास के लोगों को दिखाते हुए। सही समझा आपने, आज हम एक्साइज इंस्पेक्टर की बात करने वाले हैं। एक्साइज इंस्पेक्टर, अगर मैं आजकल की जनरेशन के बारे में बात करूं तो ये one of the most demanding post है। तो ऐसा क्या है इस जॉब में, क्यों लोग इसके पीछे जा रहे हैं और स्टार्टिंग में वो जाते हैं और काफी दिनों के बाद वो वापस से स्विच कर लेते हैं किसी और जॉब में, किसी और डिपार्टमेंट में, ऐसा क्यों है? तो आप एंड तक बने रहो, मैं आपको एक्साइज इंस्पेक्टर के बारे में एक एक चीज, छोटी छोटी डिटेल एंड तक, क्या ट्रेनिंग है, क्या प्रोज है, क्या कॉन्स है, ये लेडीज के लिए सूटेबल है या नहीं है, एक एक इंफॉर्मेशन आपको एंड तक मिलेगा। हेलो एवरीवन, अभिनव नाम है मेरा, स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने YouTube channel let's talk with Abhinav में। आज हम बात करेंगे एक्साइज इंस्पेक्टर जॉब प्रोफाइल के बारे में। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो के लिए जो मैंने इंफॉर्मेशन लिया है वो दो एक्साइज इंस्पेक्टर से लिया है, जिनका नाम है सचिन एंड हर्षित। ये दोनों मेरे मेंटर्स भी थे जब मैंने स्टार्ट किया था तैयारी, ये मुझसे काफी सीनियर है, तो इन्हें एक्साइज इंस्पेक्टर में इन्होंने वर्क किया है। तो आने वाले आ, आने वाले समय में आपको जो भी जानकारी मिल रही है तो आप ये समझ लो कि डायरेक्ट एक्साइज इंस्पेक्टर के थ्रू मिल रहा है, ना कि मेरे थ्रू। तो चलते हैं, शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं बताता हूं आपको कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सिलेक्शन प्रोसेस में आपको SSC CGL का एग्जाम देना होता है। एग्जाम के लिए जो एलिजिबिलिटी है वो मिनिमम है कि आप एक ग्रेजुएशन आपकी किसी भी एक रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से हो और स्पेशल कोई भी डिमांड नहीं है। आपकी जो उम्र है वो 21 से 28 के बीच में होनी चाहिए, 28 से ज्यादा नहीं होनी चाहिए। और अगर मैं पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के बारे में बात करूं तो ओए यानी कि जो एक वन आर्म अफेक्टेड हो, वन लेग हो, या OAL हो, वन आर्म वन लेग, और हियरिंग हैंडीकैप जो होते हैं, इनके लिए ये जॉब सूटेबल है। अगर आपको कलर ब्लाइंडनेस की प्रॉब्लम है तो यह जॉब आपके लिए नहीं है। जब एक बार आप ये एग्जाम निकाल लेते हो, ये सारे एग्जाम्स दे देते हो, टीयर वन टीयर टू सीजीएल का सारा एग्जाम क्रैक कर लेते हो, तो आपका फिजिकल टेस्ट भी होता है। इसमें फिजिकल टेस्ट में अगर मैं बॉयज की बात करूं, अगर मैं मेंस के बारे में बात करूं, तो मिनिमम हाइट की जो रिक्वायरमेंट है वो है 157.5 सेंटीमीटर, चेस्ट है 81 सेंटीमीटर और एक्सपेंड होना चाहिए वो 5 सेंटीमीटर मिनिमम। फिर उसके बाद आपको वॉक करना होता है 1.6 किलोमीटर 15 मिनट में एंड साइकिलिंग होता है 8 किलोमीटर 20 मिनट्स में। ये बॉयज के लिए है। जब मैं गर्ल्स के बारे में बात करूं, यानी मैं फीमेल कैंडिडेट के बारे में बात करूं, तो हाइट जो मिनिमम रिक्वायरमेंट है वो 152 है, मिनिमम वेट आपका 48 केजी होना चाहिए, आपको 1 किलोमीटर वॉक करना है विद इन 20 मिनट्स और 3 किलोमीटर साइकिलिंग करनी होती है विद इन 20 मिनट्स।
सिलेक्शन प्रोसेस के बाद बात करते हैं सैलरीज की। तो सैलरी क्या है कि अगर आप एक सिटी में हो, यानी दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलुरु, चेन्नई जैसे सिटी में हो, तो ग्रॉस सैलरी आपकी 79,000 रहती है और इन हैंड अप्रॉक्स 72 से 73,000 के बीच में आता है। अगर आप वाई सिटी में पोस्टेड हो तो आपकी जो सैलरी होगी ग्रॉस वो 75 होगी और इन हैंड सैलरी आपकी 68 और 69 के बीच में लाई करेगी। और अगर आप जेड सिटी में पोस्टेड हो तो आपकी जो ग्रॉस सैलरी है वो 68.5 थाउजेंड के अप्रॉक्स होती है और जो इन हैंड सैलरी है वो 62 और 63,000 के बीच में आती है। तो ये तो बात हुई सैलरी की। सैलरी के अलावा आपको क्या क्या पर्क्स मिलते हैं? आपको यूनिफॉर्म अलाउंस मिलते हैं टेन थाउजेंड रुपीज। जो यूनिफॉर्म एक एक्साइज इंस्पेक्टर पहनता है उसके लिए साल में उसको दस हजार रुपए मिलता है। उसके लिए एल टी, उसके अलावा LTC, children education allowance, hostel subsidy, baggage allowance, medical जितने भी अलाउंस होते हैं वो, इसके अलावा दिवाली बोनस। दिवाली बोनस एक चीज ध्यान रखना, जितने भी छियालीस सौ ग्रेड पे तक की जॉब है उन सबको मिलता है। छियालीस सौ ग्रेड पे से ऊपर के लिए दिवाली बोनस नहीं होता है। एक बार जब आपका सिलेक्शन हो जाता है एक्साइज इंस्पेक्टर में और आपको कोई ना कोई स्टेट मिल जाता है या जोन मिल जाता है, उसके बाद आपको एक ट्रेनिंग पे भेजा जाता है। बेसिकली ट्रेनिंग पीरियड पहले सेवन टू एट वीक का हुआ करता था, अब बट ये फोर्टीन वीक का है। फोर्टीन वीक की जो ट्रेनिंग है इसमें उसको दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट फेज होगा आपका ट्वेल्व वीक का और जो सेकेंड फेज होता है वो टू वीक का होता है। फर्स्ट फेज में जो आपकी ट्रेनिंग होगी वो नासिम इंस्टीट्यूट में होता है। NASIM basically stands for National Academy of Customs, Indirect Taxes and Narcotics. यहां पे 12 मंथ्स की आपकी ट्रेनिंग होगी। इसमें आपको इनडायरेक्ट टैक्सेस जितने भी होते हैं, जीएसटी वगैरह, उनके बारे में बताया जाता है। बेसिकली ये थियोरेटिकल पोर्शन इसमें रहता है कि कैसे आपको जब आप डेस्क पे रहते हो या जब आप फील्ड में जाते हो तो कौन कौन से रूल्स के तहत काम करना है, ये सब आपको फर्स्ट 12 वीक में सिखाया जाता है। उसके बाद फिर आपका दो वीक का ट्रेनिंग होता है जिसको हम आर्म्स ट्रेनिंग भी कहते हैं। ये किसी भी पुलिस इंस्टीट्यूट में हो सकता है या फिर पैरामिलिट्री इंस्टीट्यूट जो होते हैं वहां पे आपकी ये ट्रेनिंग हो सकती है। इसमें बेसिकली आर्म्स को कैसे हैंडल करना है, कैसे चलाना है, ये सिखाया जाता है। मैं कुछ फोटोज यहां डाल दूंगा, आप देख सकते हो कि कैसे कैसे ट्रेनिंग होती है, क्या क्या चीजें सिखाई जाती है। और ये यूं कह लो कि आर्म्स ट्रेनिंग आपके पूरे करियर में ये सबसे अच्छे फेज में से एक होता है। तो ये बात थी ट्रेनिंग की। एक बार जब आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है उसके बाद आप वापस से अपने ऑफिस में आओगे और उस ऑफिस में आपकी पोस्टिंग होती है। या तो आप डेस्क जॉब पे रहोगे या फिर आप फील्ड जॉब में रहोगे। तो डेस्क जॉब में जो मेनली काम होते हैं वो रिपोर्ट्स बनाना होता है, एडमिनिस्ट्रेशंस का काम है, ठीक है, या फिर जो ऑडिट है। एक्चुअली होता क्या है, जितने भी कंपनीज है वो जीएसटी फाइल करते हैं तो रैंडमली उनमें से कुछ सेलेक्ट किया जाता है। ये कंप्यूटराइज्ड भी हो सकता है या फिर जो बड़े जो ऊपर के ऑफिसर्स होते हैं वो सेलेक्ट करते हैं और पर्टिकुलर वो आपको दे देंगे, लाइक लाइक कि एक्स या वाई जेड कंपनी है, कोई एक कंपनी है, ठीक है, उन आपको बस चेक करना है कि उसने जो फाइल किया है सीजीएसटी वो सही है या नहीं, या एसजीएसटी, यानी कि कुल मिला के जो उसकी जीएसटी उसने फाइल किया है वो सही है या नहीं, और फिर उसका रिपोर्ट आपको देना होता है। पर्टिकुलर आपको एक टाइम मिल जाएगा उसके उसी में आपको करना होगा।
जब आप फील्ड में होते हो तो फील्ड में मेनली वर्क होता है कि आपका रेड का काम हो सकता है, बहुत सारी कंप्लेंट्स आती है उन पे काम करना, कि किसी ने कहीं फाइल कर दिया कि सीजीएसटी अच्छे से फाइल नहीं हो रहा है पर्टिकुलर इस कंपनी के द्वारा, तो आप उस कंपनी पे रेड भी मार सकते हो अगर आपके पास अथॉरिटी है तो फील्ड में। और आप एयरपोर्ट पे आपकी पोस्टिंग हो सकती है, पोर्ट में पोस्टिंग हो सकती है, जिसको हम सेंसिटिव पोस्ट भी कहते हैं। और ये बेसिकली पूरे करियर में आपको दो बार मिलेगा, यानी कि जो भी आपका करियर है बत्तीस से पैंतीस साल का, इट्स ऑन you कि आप कितने साल में ज्वाइन कर रहे हो, तो मैक्सिमम आप दो बार ही इसमें जा पाते हो। ये बेसिकली फाइव टू सिक्स ईयर के लिए होता है, इसको हम सेंसिटिव पोस्टिंग भी कहते हैं। सेंसिटिव बेसिकली ये सेंसिटिव टर्म्स जो है, ये जब आप एक बार ऑफिस में आ जाओगे तब आपको समझ में आएगा। बाहर वाले सेंसिटिव का मतलब पैसा समझते हैं, तो मतलब अगर आप इलीगली काम करोगे तो शायद वहां से अर्न हो भी सकता है, बट ऐसा लोग अक्सर करते नहीं है। तो ये सेंसिटिव पोस्टिंग मैक्सिमम आपको पांच या छह साल के लिए होता है। तो बेसिकली वर्क प्रोफाइल के बारे में बात करें तो मैक्सिमम वर्क आपका ना क्लैरिकल है, तो वो जो वर्दी आपने पहना है बहुत ज्यादा उसका यूज करने का यूज आपको नहीं मिलेगा, आप बहुत ज्यादा उसका भौकाल नहीं मचा पाओगे, क्योंकि आपका मेनली काम जो होगा वो डेस्क, यानी यूं कह लो कि क्लैरिकल जॉब ही होगा। वर्क प्रोफाइल के बाद बात करते हैं प्रमोशंस की। तो अगर मैं प्रमोशंस की बात करूं तो आप एक्साइज इंस्पेक्टर ज्वाइन करते हो और सेवन टू एट ईयर बाद सुपरिटेंडेंट बनते हो, then again seven to eight years के बाद असिस्टेंट कमिश्नर, फिर डेप्यूटी कमिश्नर, फिर ज्वाइंट कमिश्नर और at the end commissioner. But ये ऑन पेपर है, अगर आप एक्चुअली में देखोगे तो जो मैक्सिमम आप जा सकते हो वो असिस्टेंट कमिश्नर या डेप्यूटी कमिश्नर तक ही जा पाता है। तो इसमें थोड़ा प्रमोशंस स्लो है। प्रमोशंस के बारे में के बाद बात करते हैं कुछ प्रोज और कुछ कॉन्स की। तो सबसे अच्छी बात क्या है जॉब के बारे में, वो है सोशल रिकॉग्निशन। जब आपके साथ इंस्पेक्टर लगा रहता है तो वैसे ही सोसाइटी में आपकी बहुत इज्जत बढ़ जाती है, और क्योंकि आप डायरेक्ट इंस्पेक्टर बन रहे हो, तीन स्टार लगा हुआ है, खाकी है, जब आप वर्दी पहन के ऑफिस जा रहे होते हो, बुलेट पे बैठ के या कैसे भी जा रहे होते हो, तो आपका सोशल रिकॉग्निशन तो काफी अच्छा मिलेगा, तो आसपास में फुल रिस्पेक्ट मिलेगी आपको। देन दूसरा इसके साथ प्रोज क्या है कि डाइवर्सिटी ऑफ वर्क है, बोरिंग वर्क नहीं है। कभी आप फील्ड में जाते हो, कभी आप ऑडिट पे रहते हो, uh, जब आप डेस्क जॉब पे रहते हो तो हो सकता है थोड़ा मोनोटोनस वर्क हो, लेकिन जब आप फील्ड में जाते हो तो काम अच्छा है इसमें, यानी फिर आपको मजा आएगा, यानी कि अलग अलग काफी सारे डिपार्टमेंट्स में बटे रहते हैं, काफी सारे सेक्शंस में बटे रहते हैं, तो वहां जाकर आपको काम करने में और मजा आएगा। देन एक और सबसे अच्छी बात क्या है ना, जॉब आफ्टर रिटायरमेंट। जब आप एक बार पांच साल, दस साल, पंद्रह साल नौकरी कर लेते हो तो आपको ना टैक्सेशन सिस्टम के बारे में बहुत अच्छी नॉलेज हो जाती है। तो जब एक बार आप टैक्सेशन सिस्टम को जान लेते हो ना, तो आप प्राइवेट कंपनीज को भी अपनी सर्विस दे पाओगे। तो ये यूं कह लो कि SSC जितनी भी जॉब्स देती है उनमें से ये इकलौती ऐसी जॉब है जो आपको ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है कि आप प्राइवेट में भी वहां से स्विच कर सकते हो और कोई जॉब ऐसा प्रोवाइड नहीं करता है। तो ये कुछ अच्छाइयां थी। अब कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में बात करते हैं, यानी कुछ कॉन्स के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहला जो इसके साथ मेन प्रॉब्लम है वो है साउथ पोस्टिंग। मैक्सिमम जॉब जो है वो साउथ की तरफ आती है, क्योंकि जो मेन मेन पोर्ट्स है वो नॉर्थ में नहीं है और SSC में नॉर्थ के बच्चे ज्यादा होते हैं। तो ये पहली प्रॉब्लम है। दूसरी है स्लो प्रमोशंस। इसमें जो प्रमोशंस है वो थोड़ी स्लो है। आप मैक्सिमम अपने करियर में दो प्रमोशन ही ले पाते हो, मैक्स टू मैक्स तीन ले पाओगे, इससे ज्यादा प्रमोशन नहीं मिलता है। देन जो एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इसके साथ वो है नॉन ट्रांसफरेबल। तो नॉन ट्रांसफरेबल कई बार प्रो होता है, क्योंकि प्रोज में भी आता है, क्योंकि आप फिर सेटल हो सकते हो वहां पे। लेकिन इसके साथ एक बड़ी प्रॉब्लम क्या है ना, ये स्टेट ट्रांसफर नहीं होता है, जोन ट्रांसफर नहीं होता, बट इंटर जोन ट्रांसफर्स होते हैं। लाइक कि अगर आपको रांची जोन मिल जाता है तो ऐसा नहीं है कि आप जिंदगी भर रांची रहोगे। तो रांची के अंदर जितने भी ऑफिसेस होंगे, सब ऑफिसेस, वहां पे आपकी पोस्टिंग हो सकती है, तो आप कहीं पे भी सेटल नहीं हो पाओगे। ये इसके साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। प्रोज और कॉन्स के बाद बात करते हैं कंक्लूजन की। तो क्या है ये जॉब आपके लिए सूटेबल है या नहीं है, लड़कियों के लिए सूटेबल है या नहीं। तो अगर देखो गर्ल्स के बारे में बात करें तो अगर आप डेस्क जॉब प्रेफर करते हो तो ये जॉब आपके लिए है, क्योंकि फील्ड के लिए आपको बहुत ज्यादा फोर्स नहीं किया जाएगा। अगर आप नहीं जाना चाहोगे तो फील्ड में लोग वैसे भी जाने के लिए मरते हैं, तो आप डेस्क पे कर सकते हो। लेकिन इसके साथ एक बड़ी प्रॉब्लम है साउथ पोस्टिंग। तो अगर आप नॉर्थ इंडियन हो और साउथ में जाना है और आपको शादी के बाद भी देखना है कि घर कैसे चलाना है, तो शायद थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि इसमें ट्रांसफर्स बिल्कुल बंद है, ट्रांसफर स्पाउस ग्राउंड पे भी ट्रांसफर नहीं हो रहे हैं, तो ये बड़ी प्रॉब्लम है, तो सोच समझ के लेना। तो कंक्लूजन में मैं इतना ही बोलूंगा कि बहुत अच्छी जॉब है। अगर आपको वर्दी पसंद है, अगर आपको फील्ड में काम करना पसंद है तो काफी अच्छी जॉब है। कुछ कॉन्स है लेकिन इतनी नहीं है। जो इनके कॉन्स है, इस यही एक कारण है जिसके कारण लोग जो है कि पहले आप वो एक्साइज इंस्पेक्टर बनते हैं, बाद में वो फिर SSC का एग्जाम देके जॉब स्विच कर लेते हैं, क्योंकि वर्दी वगैरह जो होता है ये थोड़े दिन तक ही आपको अच्छे लगेंगे, लेकिन उसके बाद ना जो सीट की पावर है ना वही आपको पसंद आएगा। तो इसमें सीट की उतनी पावर नहीं है क्योंकि मैक्सिमम आप डेस्क जॉब पे ही रहते हो। तो Excise inspector job profile में इतना ही था। आई होप आपको पसंद आया है। अगर पसंद आया है तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। ऐसे ही और वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। अगला वीडियो आपको कौन से जॉब पे चाहिए आप नीचे कमेंट में बता देना, मैं कोशिश करूंगा नेक्स्ट वीक तक उसको आपके लिए प्रोवाइड कर सक कर दूं। Thank you so much, मिलते हैं अगले सेशन में।